कि यह नमस्कार दोस्तों मैं विराठ चोदुरी श्वागत आपके अपने वीडियो बहुत इंपोर्टेंट वीडियो आप सबी के लिए बहुत सारे बच्चे जो अभी परजेंट टाइम आज के इस वीडियो में आपको CRP की जो प्रोफाइल बताने वाला हूं पूरी डिटेल में कि CRP एक्चुली क्या काम करती है इसका काम क्या क्योंकि Central Reserve Police Force आपके दिल में आता होगा कि यह बिल्कुल Reserve Police Force है तो मैं आपको बता दूँ यह पहले बात हो कि दिया वा नाम है Central Reserve इसके पूरी की पूरी काम होता है बिल्कुल Force की तरह होता है है इसके आपने वर्धी देखी होगी 2 वर्धी है सबी फोर्ष की तरह इसके वी एक पर्रफ होगी ऐसा नहीं दोस्तों Central Reserve Police Force नाम है बाकि रिजर्व नहीं बहुत सारे इसमें कून कून सी ड्यूच्य कून कौन से ड्यूटी आप इसमें फार्ट तो इसमें लगने के बाद में कौन-कौन सी आप ड्यूटी कर सकते हो कौन-कौन सी फोर्ट में आपको काम करने का मौका मिलेगा इससे और इसकी जो प्रोफाइल क्या है किस प्रकार से इसकी से ले रही है किस प्रकार से इसमें रिस्क से कौन कुन से यह ड्यूटी है करती है उसके बारे में पुरी की पूरी में डिटेल देने वाला उस दोस्तों साथ एक चीज़ बता दूंगर आप ऐसे जीडी की तैयारी करें दोस्तों तभी आपको फ़र तो इस यह मिलेगी कि मेरिट इसकी काफी उपर रहती है तो अगर आ अगरवाल प्रॉब्लिकेशन की एक बुक है असे जीडी के लिए इस्पेसली तो अगर आपने अभी तक पर्चेस नहीं किये तो पर्चेस कर सकते हो लिंक नीचे है डिस्क्रिप्शन में आप अमेजन पर जाके पर्चेस कर सकते हो उधर भी बेस्ट शेलर बूक है और इस करने का मतलब है देश के अंदर शानती काइम करने का काम है और अभी परजेन टाइम में विश्वा कि सबसे बड़ी परमिलेटरी फोस्ट चैसा है याने सेंट्रल आर्मड पूलिस फोस्ट के रूब में विश्वा के सबसे बड़ी लार्जेस पोस्ट है जिसकी संक्या संधिंग तीन लाख यो अगर आपकी फश्वेसश पुंए टियो करती है शाथ में आतंकों के खिलाब कश्मिर यह से संथर्वएड पे डूटी करती है लोपी करती है लाइन और ड्यूटी करती है इलेक्षण ड्यूटी करती है नक्सलवाध के खिलाब वामबवाद के खिलाब यानिः देश में हर एक जगह एसा बुला पर जान कारें लोगी मतलब आप ने देखा होगा और इस भी देखा हुगा और कोपरा कमाउंडो भी डाप बहुत होगा इसे मेरते कोपरा कमांडों नहीं बन सकते दोस्तों अब बात करते हैं आरे जानकार ही नहीं होगी आरेफ मतलब आपने देखा होगा आपडा परबंद की रूप में काम करती है या कहीं धरना परदसन या कहीं उगरवाद फेल जाता है या कहीं अंदोलन में हिंसा जाड़ जाती है तो वहां पेक आरेफ वी आइप प्रोटेक्शन दोस्तों सभी को बता दूं अभी परदेन टाइम में कुछ नहीं बटालियन मनिये जो कोई वी आइप प्रोटेक्शन का काम कर रही है यानि जो सीब एस्पी मतलब है अपनी स्पीजी कमांडों का मतलब रूबरू है मतलब उसी टाइप की सब्सक्राइब की युनिफॉर्म रखी टाइबेल्ट की और सेम उसी टाइप से रहते हैं और यह वी आइप बटालियन के रूप में मतलब घटित की गई है जिसमें आपको वी आइप प्रोटेक्शन टाइप की ड्यूटी करने को मिलते हैं इसमें मंत्री हो गया या कोई उसके अलावा पारलियमेंड की शामियं लगते हैं वो इनरेजी कमंड मन बन सकते सब्सक्राइब से अगर आप सी आरासिमार इससे आतरा भी युने के दोबाद सिया वह titles अशान हो अभी तो करोना काल के विज़े से नहीं जा रहा लेकिन हर साल जानती दूद के रूप में से एक कोई ना कोई टुकडी हमें से जाती है तो आपका भी हो सकता कि नंबर लगे उसमें तो कभी आपको भी जाने का मौका मिल सकता दोस्तों तो यह कुछ ड्यूटी जो आप सियार के जवान ही जा सकते हैं दोस्तों तो यह कुछ यह ड्यूटी अब बात करें इसकी दोस्तों इसकी अभी परजें टाइम में जो बेसिक चैलरी हो इसके अलावा डिया आप सभी को पता है एंचारी के अलगलग रूट होलते हैं आट परसेंट फोड़ा परसेंट और चोबी इसकी खेलरी हो तो सभी किसाना उते हैं लेकिन इस एर्प में सब्सक्राइब मिलता है इसका रिजन यह कुछ रिस्क वाली फोस्त याई आपको पता है तो यहां पर रिसक लाउंस काफी हाई रहता है मतलब 17300 के आज पास रहता है कस्मीर में भी 17300 प्रस रिसक लाउंस रह देशन टाइम अब देश में सबसे ज़्यादा अगर आप आपका भी सपना जाने का तो कुछ इस परकार की आपको ड्यूटियां करने को मिलेगी साथ में एक चीजों में बतातों से आप पढ़ने की काबिलियत है अगर आपकी अच्छी आप पढ़ने की आ रहे हो लेकिन आपने ग्रेजवेशन कर रखी है या ट्वल्थ आपने साइंस में से कर रखी है या पढ़ाई में काफी अच्छी हो तो आपको बहुत सारे या उससर मिल जाते हैं डिपार्मेंटली परमोशन एक्जाम के लिए क्योंकि काफी बड़ी फोस है तो काफी बड़े ना करें प अगर अगर आपके लिए बहुत यची फोसे इसमें कोई संदे नहीं है आपकी फ़र्श वह संदे नहीं क्योंकि आप इसमें लगकर डिपार्मेंटली क्योंकि तीन लाग के समतिंग फोसे नि काफी बड़ा अंखडा अग्जाम भी अच्छे होते हैं और प्रमोशन के अगले परमोशन के लिए आपको 17-18 साल लगजाएगा अगर आप मेहनत करके या एकजाम देखे परमोशन नहीं लेते हो तो तो आपको समें लग जाएगा 17-18 साल लेकिन हाँ आपका जो प्रमोशन पे वहर 10 साल बाद में जूटता जाएगा दूस्तों वह जैसे आपको CTG अगर आपको 17-18 साल का समय लग जाता है दोस्तों यह इसके प्रमोशन के बारे में साथ में इसकी क्या क्या डूटी है वह आपको मेरे ख्याल जे समझ भी होगी जैहिंद जैभाराइब